मेरे चैनल में आपका स्वागत है आईए आज मैं आपको ओल का इंस्टेंट अचार बनाना बताती हूँ और ओल को जिमी कंद और सुरन भी बोला जाता है यहाँ पे एक अच्चा ओल है यहाँ पे मैं आधा किलो ओल ली हूँ उस चार भागों में काट करके चार टुक्रों मे और उसको तीन सीटी आने तक कुकर में उबाल ली हूँ उबालते समय उसमें थोड़ा सा एक चमच हल्दी और एक चमच नमक डाल करके उबाल ली हूँ उसके बाद ठंधा होने के बाद इसको काट करके और छोटे-छोटे टुक्रों में पिसेज में काट ली हूँ उसके ब पाउडर और थोड़ा सा मंग्रेला आजवाइन बड़े चमच से एक चमच मस्टर्ड पाउडर है और एक चमच छोटे चमच से आमचूर पाउडर है और बड़े चमच से इसमें चार चमच सरसो तेल एड़ की हूँ और इसमें एक निम्बू करस भी एड़ की हूँ क्योंकि यह ओल जो है तो अगर अच्छे से इसमें खटा चीज नहीं डाला जाए खटाई तो यह मूँ को पाटता है खाने से में हिचिंग होती है इसलिए इसमें निम्बू करस या आमचूर अच्छे से मिलाना चाहिए और उसके बाद इस अचार को दो दिन के लिए दोप म रख दे उसके बाद इसे खाए और यह टेंपरोरी अचार है इसे आप फ्रिज में रख करके आठ दिन खा सकते हैं और यह अचार बहुत टेस्टी होता है तो इसे आप बनाए खाए और औरों को खिलाए और मेरा चैनल पसंद आए तो लाइक करें सेर करें सब्सक्राइब क प्रें कूर्णों कूर्यों करतो है इक हैं डिंवाद ही झाल फिर फेशनल यह इन भीक debate allaर आष की ञeसरे हो तेार्ड़ पास हिलता है वतिवा झी और आ करते हैं संदिए आया वट तो जांवादा औरों जास हुआ हैं चूंठा हैं झीर टीर जैवां टीर आन्या हैं शॉँ